नमस्कार मैं हूँ शत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News नमस्कार मैं नमस्कार मैं नमस्कार मैं पहुंच गया है नमस्कार मैं नमस्कार मैं नमस्कार मैं पहुंच गया है नमस्कार मैं नमस्कार मैं नमस्कार मैं नमस्कार मैं पहुंच गया है राजी चुनाव आयोग ने स्थानी निकाईों के चुनाव के लिए शेडूल तयार कर लिया है जिसके लिए मद्दाता सूचियों को अंतिम रूप दिया जा चुका है हर्याना बॉर्ड न्यूज यूएमसी दर्ज प्रिक्षयार्थियों की 24 से सुनवाई नौमी पर ग्यार्वी की एनौलमेंट सूची डाउनलोड करने की डेट बड़ी हर्यान विद्याले 6 से बॉर्ड द्वारे सेकेंडरी वे सीने सेकेंडरी यानी सेक्सिक वे मुक्त विद्याले मार्च 2022 की प्रिक्षा में जिर प्रिक्षयार्थियों के अनुचित साधन समंधी केज यानी यूएमसी दर्ज हुए थे ऐसे प्रिक्षारतियों को बॉर्ड मुख्याले भिवानी पर व्यक्तिकत सुनवाई के लिए 24-26 मई को प्राते 9 बजे बुलाया गया है यह जानकारी बॉर्ड अदेक्स डॉक्टर जगवीर सिंग ने दी उन्होंने बताया कि सेकेंडरी वे सीने सेकेंडरी यानी मुक्त विद्याले वे स्वेंपार्थी परिक्षारतियों द्वारा उपलब्द करवाई गये मॉबाईल नंबर पर उनकी व्यक्तिकत सुनवाई की सुचना SMS के माधिम से सुचना बेज दी गई है अनुचित साधन यानी UMC समंदी परिक्षारतियों की सुची बोड की वे साइट पर उपलब्द है ऐसे सभी परिक्षारति निर्दारी तिति वस्तवे पर वेक्तिकत सुनवाई के लिए बोड मुक्याले विवानी पर पहुंच ना सुनशित करें वहीं हर्याना विद्याले शिक्षा बोड ने सभी स्थाई एस्थाई मानेत प्राप्त विद्याले म संसकत विद्यापेट गुरूकुल 667-2021 कक्षे 9-11 की एनुवल्मेंट सुची डाउनलोड करने की थी 19 मई निर्दारित की गई थी जिसे अब बढ़ा कर 24 मई 2022 कर दिया गया है हर्याना सरकार ने RTE में के संसोदन एक किलोमेटर की दारे में आने वाले प्राइवेट स्कूलों में दाखिला लेस केंगे बच्चे हर्याना स्कूल शिक्षा विबाग ने 2011 से लागू RTE में पुने संसोदन गया है इसके तहाट अब प्राइवेट स्कूलों को 8 वी तक की मानेता देने के लिए निदेसक मौलिक शिक्षा विबाग को अधिकर्थ किया गया है या फिर वेश के लिए किसी भी प्राइवेट स्कूलों को 8 वी तक की मानेता देने के लिए मौलिक शिक्षा विबाग के अतिरिक निदेसक वशिक्षा को अधिकर्थ कर रखा था लेकिन मानेता से संबन्दित कई विवादास पद मामलों के सामने आने के बाद अब निदेसक मौलिक शिक्षा विबाग को अधिकर्थ किया गया है नए संसोदन के तयात अब EWS केटेगरी के 25 परतिसत बच्चे अपने घर के नजदे की यानी एक किलमेटर की दारी में आने वाले प्राइविट स्कूलों में सिधा दाखिला लेस केंगे 22 शिक्षकों के डेपूटेशन ओर्डर कैंसिल हरियाना शिक्षय विबाग ने परसासनी कारणों का हवाला दिया मेवाद के शिक्षक लगे रहेंगे हरियाना सिख्षय विभाग ने 72 सिख्षकों को मौरनी में डेपूटेशन पर भेजने के आदेसों को तुरुंच परबाव से रद्ध कर दिया है इसके पीछे परशासनी कारणों का हवाला दिया गया है वहीं मेवाग के लिए बेजे गई सभी 550 सिख्षकों के आदेस यथावत रहेंगे इनके विशे में बाद में विचार किया जाएगा बीते दिनी सिख्षय विभाग की तरब से बेजे गई नोट में कहा गया था कि विभाग ने मेवाग और मोरनी में 622 सिख्षकों के तबादला आदिश जारी किये है इन दोनों बलोक के कुछ स्कूलों में सिख्षकों की कमी थी जिसके लिए विभाग ने कुछ अतिरिक्त सुविधाईं देते वे वहाँ नोगरी करने के इच्षक शिख्षकों से आविद्र मागे थे लेकिन स्थाई नियुक्ति के वल मेवाद केडर के लिए की गई है आपको बता दे कि अतित्य अध्यापक जिनका चेन ऐस्थाई दोर पर मेवाद या मोरनी के लिए क्या गया है उन्हें 10,000 रुपे मासिक इंसेंटिव दिया जाएगा मिवाद और मोरनी के लिए चैने चिक्षक डेपूटेशन के दोरान ट्रांस्पर ड्राइव में भाग नहीं लेंगे कुल्दी बिशनोई की CMC मुलाकात कॉंग्रेस नारा चले है नेता का ट्वीट आदमपूर पंचयत बहाली और राजनितिक मुद्दो परतर्चा हरियान के हिशार जिले के आदमपूर से विदाय कुल्दी बिशनोई की CMC मनोरलाल कटर से मुलाकात हुई कॉंग्रेस पर्देशा देक्स की कुर्षी नारा चले कुल्दी बिशनोई की मुलाकात ने राजनितिक गलियारों में नई जच्चा छेट दी है हालां कि कुल्दी बिशनोई ने इस मुलाकात को आदमपूर ग्राम पंचयत के संदर में जोड़ा है बतादें कि कुल्दी बिशनोई ने उद्यवान को कॉंग्रेस पर्देशा देक्स बनाए जाने के बाद राहूल गांधी से समय मांगा था प्रंतु 27 सप्रेल के बाद से अब तक उनकी राहूल गांधी से मुलाकात नहीं हो पाई है कुल्दीव तब से पार्टी गती वीदियों से दूरी बनाई हुए है ऐसे में सीम से मुलाकात ने उनकी भाज़पा के साथ नजदीकियों की चर्चा छेट दी है हर्याना में 1301 एक्टिव कोरोना केस पिछले 24 गंटों की दोरान 257 नए संक्रमित मिले हर्याना में पिछले 24 गंटों की दोरान 257 नए संक्रमित मिले है वहीं 364 लोग ठीक भी हुए है इनमें सबसे ज़्यादा गुरुगराम की 128 लोग सामिल है 15,263 सेंपल लिए गए अब हर्याना में कोरोना की सक्रे मरेजों का आगड़ा 1301 तक पहुँच गया है वहीं 129 लोग हो माईसूलेशन में है रिकावरी रेट की बात करें तो 98.8 परतिसात पहुँच गई है पोजिटिवटी रेट एक दिसमनों 59 परतिसात है केस कम होने के कारण पोजिटिवटी दर नीचे जा रही है सोन्य गांदी के दामात राबाट वाडरा के कमपनी का लाइशन्स रद आठ साल बाद हरियान सरकार के बड़ी कारवाई आखिरकार एक वक्त में चर्चाव में रही सोन्य गांदी के दामात राबाट वाडरा के स्काइलाइट होश्पिटिलेटी कम्पनी का लाइसेंस हरियना सरकार के संबंदित विभाग यानि टाउन एंड कंट्री प्लानिंग ने रद्ध कर दिया है उक्त कम्पनी का लाइसेंस रिनु करानी के लिए परियास में जुटे हुए थे उक्त कम्पनी उस वक्त चर्चा में आई थी जब राजी के चर्चित अधिकारी असोक खेमका ने बतोर चकबंदी विभाग महाने देशक जमीन का इंतकाल रद कर दिया था उस वक्त केंदर में कॉंगरिस की सरकार होने के साथ हरियाना में बूपेंदर सिंग हुड़ा की नेतर तो में भी कॉंगरिस की सरकार काम कर रही थी पूरे मामले में आरोप है कि कोडियों की भाव खरी दी गई जमीन को वाडरा की कमपनी द्वारा डियलेफ को भारी किमत पर बेज़ा गया रिकॉर्ड निचले 70 पर रूपिया डॉलर के मुकाबले रूपिया 10 पैसे कमज़ोर होकर 37 रूपिया 72 पैसे पर पहुंचा आने वाले दिनों में 69 रूपिय तक जा सकता है डॉलर के मुकाबले रूपिया गुरवार को रिकॉर्ड निचले 70 पर पहुंच गया है ये 10 पैसे कमज़ोर होकर यानि 37 रूपिया 72 पैसे पर बंद हुआ इससे पहले बुदवार को ये 18 पैसे कमज़ोर होकर 37 रूपिय 62 पैसे पर बंद हुआ IIFL Securities के Vice President यानि Commodity and Currency अनुज गुपता निकाहा कि Global Conditions को देखते वे आने वाले दिनों में रूपिया कमज़ोर होकर 99 रूपिय तक पहुंच सकता है currency के उतार चड़ाव के कई कान होते हैं डोलर की तुलना में किसे भी अने currency की value घटे तो इसे उस currency का गिरना या तूटना या कमज़ोर होना कहते हैं और अंग्रेजी में currency depreciation हर देश के पास विदेशी मुदरा का बंडार होता है जिससे वह अंतराष्टे लेंदेन करता है विदेशी मुदरा बंडार की घटने और बढ़ने से उस देश के मुदरा की चाल ते होती है अगर भारत के विदेशी मुदरा बंडार में डोलर अमेरिका के रुपियों के बंडार के बराबर है तो रुपियों की केमत स्तर रहेगी हमारे पास डोलर घटे तो रुपिया कमज़ोर होगा बढ़े तो रुपिया मजबूत होगा परदान मंतरी गरामिन आवाज योजना अपडेट पक्का घर बनाने का सपना साकर करेगी हरियना सरकार इन्हें मिलेगा लाब नो के उपायक्त अजे कुमार ने पातर लोगों से सरकार की परदान मंतरी गरामिन आवाज योजना के लाब उठाने का आववान किया है उन्होंने काया कि योजना के तहित पातर लोगों को श्वयम का पक्का घर बनाने के लिए आर्थिक साहईता परदान की जाती है उपायक्त अजे कुमार ने कहा कि योजना के तैद परतेक पक्का मगान बनाने के लिए कुल 1,38,000 रुपे की सहाईता राशी परतान की जाती है इस योजना के बारे में अधिक जानकारी देते वे उन्होंने कहा कि ग्रामिन चेतरों में रहने वाले आर्थिक रूप से कमजोर वरक के उन लोगों को योजना कलाब दिया जाता है जो अपना खुद का पक्का घर बनाना चाते हैं लेकिन आर्थिक स्थितिक कमजोर होनी की वज़े से नहीं बना पाते उन्होंने कहा कि इसके साथ ही पक्का सोचला बनाने पर भी हर्याना सरकार की तरप से 12,000 रुपे की आर्थिक साहई ता दी जा रही है मारूति का हर्याना में सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट सरकारने खरकोदा में मारूति को 901 भूमी की हैंड ओवर 13,000 लोग को मिलेगा सीधा रोजगार हर्याना की मुक्यमंदर्य मनोलाल खटर ने कहाए कि हर्याना का भी किर्शी का केंदर होता था लेकिन किर्शी के साथ राज ये उद्योग में बढ़ा और आज हमारा हर्याना वर्ड वाइड इन्वेस्टर का फ्रेंडली डेस्टिनेशन बन गया है और एनेस से 18 किलमेटर दूर है जातक के MP से भी इसका शिदा लिंक है यहां मारुति जैसी बड़ी कमपनियों की निवेस करने से ओध्योगिक माहुल को शकारातमक बल मिला है आने वाले दिनों में ये चेत्र ओध्योगिक हाप बनकर उबरेगा और इससे चेत्र के विकास का पाईया तेजी से गूमेगा आफ़त के बारिस असम में बार से नो लोगों की मोध करीब 6 लाख लोग परभावित करनाटक में 22 माई तक बारिस का भारी अलट जारी भाद के कई राज्यों में इन दिनों भारी बारिस का कहर देखने को मिल रहा है असम में बार से लाखों भी मोत हो चुकी है राजी के 27 जिलों में 6,62,000 से अधिक लोग बार्ड से प्रभावित हैं बार्ड के पानी में 46,163 हेक्टेर फसल भूमी डूब गई है असम के कई स्टेशनों पर पानी भर गया है ट्रेने पलट गई और पट्रियां उखट गई है पहाड़ी इलाकों में बुसकलन से पट्रियों के नीचे की जमी धस गई और पट्रियां हावा में जूलने लगी है अब तक बार्ड प्रभावित जिलों के करीब 8,054 लोगों को रैस्कु किया गया है करनाटक में भी बारिस लोगों की प्रेशनी बढ़ा रही है बैंगलूरू समेत कई जिलों म चार्ज वे दोगने एम्स में इलाज कराने के लिए लागों क्रोड लोग पहुंचते हैं जिन में से कई लोग आर्थिक रूप से कमजोर होते हैं ऐसे लोग के लिए एक राहत बरी खबर सामने आई है एम्स में अब 300 रुपे तक की सभी जाचों और लेबोर्टी चार्ज इसको फिरी कर दिया है प्रशास ने 300 रुपे तक की सभी जाचे मुप्त कर दिया है इस आदेश के बाद बलट जांच, एक्सरे, अल्टरा साउंड साहीत, कई चाजें अब निसुल्क यानि फिरी हो गई है एम्स के अदेख्स वे केंद्रे स्वास्त मंत्री मन्शुक इसे मंजुरी मिलने से इसे लागू कर दिया गया है एम्स परससन ने प्राइवेट वाड का सुल्क दोगना कर दिया है वाड में 20 रेनी के रूम का चार्ज अब 2000 रुपे से बढ़ा कर 3000 रुपे कर दिया है देखा जाए तो डिलेक्स रूम का चार्ज सीधा दोगना हो गय या सुल्क एक जून दोजरबाई से लाग होंगे करीब दस साल बाद प्राइवेट वाड के सुल्क में बदलाव किया गया है ATM से पैसे निकालने के बदल गए है नियम जानिये वरना अटक सकते हैं आपकी पैसे अगर आप भी अक्सर बैंक से पैसे निकालने के लिए ATM का परियोग करते हैं तो एक खबर आपके लिए काम की है ताजा जानकारी के अनसार अब ATM से पैसे निकालने के नियम में बदला हो चुका है SBI ने गरहकों की सुरक्षा और लगातार होने वाले फ्रोड से बचने के लिए एक अदम उठाया है SBI ATM से कैस निकालने के लिए आपको अब OTP दर्ज करना होता है अब नए नियम के तहट गरहक बिना OTP के कैस नहीं निकाल सकते हैं कैस निकासे के समय गरहकों को उनके मोबाइल फोन पर एक OTP मिलता है जिसे डालने के बाद ही ATM से कैस निकलता है आपको बता दें कि ये नियम 10,000 रुपय और उससे ज़्यादा रकम पर लाग हुए है LPG सिलेंडर 1000 रुपय के पार गरहलू गैस के दाम 3 रुपय 50 पैसे फिर बढ़ाए कॉमर्शिल सिलेंडर की केमतों में भी 8 रुपय का इजाफा किया आमजन को महेंगाई का एक और बड़ा जटका लगा है गैस सिलेंडर की केमतों में गुर्वार को एक बार फिर सिजाफा हुआ है पैट्रोलियम कमपनियों ने गरहलू LPG गैस सिलेंडर के दाम में 3 रुपय 50 पैसे की बढ़ोतरी की है वही कोमर्शल गैस सिलेंडर की बात करें तो केमतों में 8 रुपय के इजाफा किया गया है एक महीने में यह लगातर दूजरी बार है जब गैस के दाम बढ़ाए गई है अब से दिल्ली और मुंबई में 14.2 किलो वाला गरहलू LPG सिलेंडर 1003 रुपय का मिलेगा पिछले एक साल में दिल्ली में गरहलू LPG सिलेंडर 809 रुपय से 1003 रुपय पर पहुँच गया है वही कोलगाता में LPG के दाम 1039 रुपय और चेन्ने में 1018 रुपय 50 पे से पहुँच गया है झाता है झाता है तुपय कोलगा सुपय कोलगा